Hello everyone, this is Mamta Samria Khandelwal and you are watching M S K chemistry. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how canal rays originate and why E by M ratio for canal rays depends upon gas taken in discharge tube. तो शुरुआत करते हैं मोटिवेशन के साथ। Thought for students, the beautiful thing about learning is that nobody can take it away from you. ये है आपके मोटिवेशन के लिए और हमारे मोटिवेशन के लिए आपका एक प्यारा सा लाइक। अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe our channel and hit the bell icon. तो डिस्कस करते हैं canal rays और anode rays ये किस तरीके से जनरेट होती है। तो ये discharge tube है, इसके बारे में हम जानते हैं, एक छोटी सी ट्यूब होती है और इसके अंदर हाई वोल्टेज और लो प्रेशर पे किसी गैस को लिया जाता है और कैथोड से क्या निकलता है, बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन, जिसे हम कहते हैं कैथोड रेज। तो due to high voltage and low pressure gas in the tube ionizes into gaseous atoms. मतलब अगर आपने इसके अंदर discharge tube के अंदर हाइड्रोजन गैस ली है तो हाइड्रोजन एटम्स में डिसोशिएट हो जाती है। मान लीजिए आपने क्लोरीन गैस ली है तो वो क्लोरीन एटम्स में डिसोशिएट हो जाती है। कोई एक गैस आप ले ले सकते हैं। अब क्या होता है कि ये जो कैथोड से ये जो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, कैथोड रेस में ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो ये क्या करते हैं, ये जो एटम्स हैं आप यहाँ देख सकते हैं, जैसे कि ये हाइड्रोजन एटम जो जनरेट हुए किस तरीके से यहाँ पे इनको हिट करते हैं। ये इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से आए, कैथोड रेस से, और उससे क्या होता है, ये एटम आयोनाइज हो जाते हैं H positive, यानी कि पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स में, और साथ में निकलते हैं इलेक्ट्रॉन। मतलब एक तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से आ रहे हैं कैथोड रेस से, और दूसरे इलेक्ट्रॉन कैसे निकल रहे हैं, जब ये एटम्स पॉजिटिव चार्ज में आ जाते हैं तो साथ में और इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है कि जो एटम्स हैं वो पॉजिटिव चार्ज आयंस में कन्वर्ट हो जाते हैं और ये वाले जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये मूव करते हैं एनोड की ओर। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि H positive ions अगर आपने हाइड्रोजन गैस ली है ट्यूब में, और Cl positive ions अगर आपने ट्यूब में क्लोरीन गैस ली है, ये कहाँ मूव करते हैं, थ्रू the perforated cathode. मतलब कि यहाँ ये ये जो परफोरेटेड कैथोड आपको दिख रहा है, तो उस होल में से इस तरीके से इसमें ये होल्स होते हैं, तो इन होल्स से ये निकल के जाते हैं, इसलिए हम इन्हें क्या कहते हैं, canal rays कहते हैं। तो ब्रीफ में लिख देते हैं हम, cathode rays are originate from cathode, it is a beam of electron. लेकिन जो anode rays होती है, जैसे कि हम canal rays कहते हैं, not originate from anode. और जैसा कि हमने बताया, तो फिर ये किस तरीके से ओरिजिनेट होती है, इलेक्ट्रॉन्स ऑफ कैथोड रेज। हम जानते हैं कि कैथोड रेज क्या होती है, it is beam of electron. तो ये इलेक्ट्रॉन किससे कोलाइड करते हैं, with the gas atoms present in tube. अब गैस एटम्स में कैसे जाती है, क्योंकि उसमें अंदर हाई वोल्टेज और लो प्रेशर है, इसलिए जो गैस के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एटम्स फॉर्म में आ जाते हैं। इस तरीके से हम देख सकते हैं, क्लोरीन गैस अगर लिए तो क्लोरीन एटम्स में आ जाती है, और इस क्लोरीन एटम के साथ जो कैथोड रे के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कोलाइड होते हैं और क्लोरीन के एटम आ जाते हैं सी एल प्लस में, यानी कि पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज़ में, और साथ में इससे निकल जाते हैं ये इलेक्ट्रॉन, और ये वाले इलेक्ट्रॉन किसके हैं? कैथोड रेज की। ठीक है, तो इस तरीके से जो पॉजिटिव आयंस प्रोड्यूस होते हैं they pass through the perforated cathode, so these rays are called canal rays. ठीक है, अब आगे बात करते हैं कि ये ई वाई एम ratio क्यों अलग होता है। As the positive ion produced from different gases are different, जैसे कि हाइड्रोजन गैस लिए तो H positive ion produce होंगे, क्लोरीन गैस लिए तो C L positive ion produce होंगे, इसीलिए so E by M ratio for these particles are different for different gases. So we can say कि E by M ratio for the canal rays are different for different gases. Thank you for watching M S K Chemistry. Please subscribe our channel and hit the bell icon. Thank you.